Okay, so hey guys, welcome back to our new another YouTube video. Now guys, previous video के अंदर हमने single candlestick pattern, double candlestick pattern and triple candlestick pattern जान लेते। Now guys, अब बात आती है support and resistance जानने की। What is support and resistance? So इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाला है संपूर्ण ज्ञान। गाइस अगर आपको पता हो तो ठीक है, नहीं पता है तो मैं बता दूं, हमारी एक प्लेलिस्ट बन रही है जो कि full share market crash course होने वाला है, वो भी फ्री में। सो, हमारा एक पेड कोर्स भी है जिसके अंदर हम मार्केट के सारे सीक्रेट्स रिवील कर रहे हैं और बहुत सी ऐसी बातें होती है, पूरा बेसिक टू एडवांस कोर्स है। सो, अगर आपको वो परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जा करके आप कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मेरा फोन नंबर भी है, वहां से भी कर सकते हो। Now guys अब बात आती है, हम लोग समझते हैं support and resistance. What is support and resistance? देखो सिंपली भाषा में मैं आपको समझाऊं तो जहां पे अभी मैं बैठा हूँ वो मेरा सपोर्ट है। लाइक अभी मैं थर्ड फ्लोर पे बैठा हूँ तो वो सपोर्ट मुझे नीचे नहीं गिरने दे रहा है, वो मुझे नीचे नहीं जाने दे रहा है, तो वो मेरा सपोर्ट है। और ऊपर मेरी छत है, तो वो लाइक अब मान लो मेरी हाइट जो है बढ़ते क्रम में, तो मेरी छत मुझे उसके ऊपर तोड़ के ऊपर निकलने नहीं दे रही, तो मुझे झुकना पड़ रहा है। मगर अगर नकली सीमेंट से अगर वो छत बनी होगी तो मैं उसको तोड़ के ऊपर निकल जाऊंगा। सो अभी भी बहुत से बंदे उनको SUPPORT RESISTANCE समझ नहीं आता होगा, सो मैं आपको बताता हूँ। मान लो कि हमारा ये मार्केट ऊपर जा रहा है, फिर से यहाँ पे आ रहा है, फिर से ऊपर जा रहा है, फिर से यहाँ पे आ रहा है, फिर से ऊपर जा रहा है, फिर से यहाँ पे आ रहा है, फिर नीचे आ रहा है, फिर से आ रहा है, फिर से आ रहा है और फिर यहाँ पे यहाँ से वापस ऊपर जा रहा है। अब देखो, अब यहाँ पे बार बार आ रहा है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक लाइन को ड्रॉ कर देंगे। अब यहाँ पे हो रहा है ना बार बार, यहाँ पे आ रहा है और वापस से ऊपर जा रहा है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, लाइन को ड्रॉ कर देंगे। अब हम लाइन को ड्रॉ करेंगे, मान लो यहाँ पे कुछ भी रेट हो सकते हैं, मान लो एक सौ दस रुपए पे ये बार बार यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर निकल रहा है, ठीक है। सपोर्ट लेके मतलब कि कोई भी भाव है या फिर कोई सा स्टॉक से मान लो ये स्टॉक्स बार बार यहाँ पे आ रहा है एक सौ दस वाले भाव पे, और एक्स वाई जेड या कोई सा भी स्टॉक हो सकता है, ओके ए टू जेड। सो यहाँ पे इस भाव पे आ रहा है, वापस से ऊपर जा रहा है। सो हमको इससे ये पता चलता है कि ये इसका सपोर्ट जोन है, मतलब कि इस भाव पे आ रहा है और इस भाव पे खरीदारी हो रही है, ये हमको क्लियर हो गया। अब what is resistance, अब RESISTANCE क्या होता है नाउ अभी हम लोग समझते हैं। ओके सो गाइस आपने सपोर्ट समझ लिया, अब हम लोग समझते हैं what is resistance. मान लो कि हम इसको पूरा अच्छे से ड्रॉ कर लेते हैं। ये मान लो एक सौ दस रुपये का भाव है और ये मान लो ये डेढ़ सौ रुपये का भाव है, ठीक है। अब हमको पता है स्टॉक नीचे से आ रहा है, ऊपर गया, फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया, ठीक है, फिर नीचे आ गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आ गया, फिर ऊपर गया और फिर नीचे आ गया। अब यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है कि हाँ, इस भाव पे बार बार ये ऊपर निकल रहा है, इस भाव के पास जब भी आ रहा है ये ऊपर निकल रहा है, और इस भाव के पास जब भी ये आ रहा है वहां से नीचे निकल रहा है। इसका मतलब हमको ये कंफर्मेशन मिला कि जो नीचे वाला है वो हमारा सपोर्ट जोन है और जो ऊपर वाला है वो हमारा RESISTANCE जोन है। अब ये RESISTANCE और सपोर्ट क्या होते हैं, देखो सपोर्ट का मतलब आपको सिंपली भाषा में समझाऊं तो इसका मतलब होता है डिमांड जोन, और ये होता है RESISTANCE हमारा सप्लाई जोन। अब इसका भी हम लोग फंडा समझते हैं। डिमांड मतलब कि खरीदारी वाला जोन। आपको पता है जब हमारे माता पिता जब कभी लाइक सुनते हो गया आपकी, वो बोलते हैं कि सोने का भाव कम हो गया, चलो खरीद लेते हैं। अभी आपको पता है टमाटर का भाव, लाइक टमाटर का भाव दो सौ रुपये छू रहा है, तो अगर टमाटर पचास हुआ तो बहुत से लोग खरीद लेंगे। तो अब पता है कि यहाँ पे रेट है, कि अभी मान लो ये भाव अभी चल रहा है 130 का, अब लोग क्या बोल रहे हैं कि चलो 110 जाएगा हम लोग हम लोग खरीद लेंगे। लेकिन अभी जिसने 110 पे खरीद रखा है वो क्या सोच रहा है कि 150 जाएगा हम लोग बेच देंगे। अब यहाँ पे कुछ लोग होते हैं जो कि support and resistance के ऊपर ट्रेडिंग करते हैं। जब सपोर्ट जोन के पास कोई सा स्टॉक आता है खरीद लेते हैं, जैसे RESISTANCE पे जाता है बेच देते हैं। सो इतने बीच में वो लोग प्रॉफिट करके बाहर हो जाते हैं। अब गाइस कुछ लोग होते हैं जो SUPPORT AND RESISTANCE पे ट्रेड करते हैं, राइट। लेकिन गाइस कुछ लोग होते हैं जो कि ब्रेकआउट्स पे ट्रेड करते हैं। अब ये ब्रेकआउट क्या होता है वो हम लोग जानते हैं। देखो ब्रेकआउट का मतलब सिंपली भाषा में आपको मैं समझाऊं ना, 110 पे बार बार सपोर्ट ले रहा है और डेढ़ सौ रुपए पे बार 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 RESISTANCE ले रहा है, मतलब डेढ़ सौ रुपए जो भाव है वो सप्लाई जोन है और 110 इसका डिमांड जोन है, राइट। अब देखो आपको पता है गाइस कि आपका कान्हा भाई जितना इजी कर सकता है उतना इजी करके समझाता है, क्योंकि देखो बहुत से बंदे जिनको समझ नहीं भी आती है और बहुत से बंदे जो समझ जाते हैं, लेकिन जिनको नहीं भी आती और जो बंदे मिलके समझ रहे हैं, जब सारे बंदे मिलके समझ रहे हैं तो भाई उसको इजी करके समझाने में ज्यादा फायदा है ना, वरना बड़े बड़े शब्द तो बहुत यूट्यूबर्स यूज करते हैं। अब देखो एक सौ दस रुपए पे हमारा डिमांड जोन है जहाँ पे हम लोग खरीदने के लिए बैठे हैं, और एक सौ पचास पे हमारा सप्लाई जोन है। अब यहाँ पे क्या हुआ, जो बड़े प्लेयर्स है वो देख रहे हैं कि चलो बहुत हो गया, अब हम इस रेंज से बाहर निकलते हैं, अब इसके भाव बढ़ाते हैं। तो एक सौ दस से ये निकला और एक सौ दस से ये यहाँ पे गया, ठीक है, डेढ़ सौ रुपए के भाव पे। अब इतनी बार डेढ़ सौ रुपए के भाव से ये नीचे गिरा है, अब ऐसा खरीदते खरीदते आ रहे हैं तो कुछ ज्यादा बाइंग हो जाएगी। लाइक ऑपरेटर जो रहते हैं तो वो मार्केट की बिग फिशेस होती है जो कि मार्केट में हजारों करोड़ की खरीदारी करती है, तो जब वो खरीदते हैं ना तो स्टॉक्स पंप होते हैं, मतलब कि ऊपर निकलते। तो गाइस ऑपरेटर जो होते हैं मार्केट की बिग फिशेस होती हैं जो कि लाइक अगर वो खरीदते हैं ना तो स्टॉक्स ऑटोमेटिक भागते हैं, क्योंकि देखो उनके पीछे टीम वर्क होता है, वो लाखों हजारों करोड़ की खरीदारी करते हैं किसी भी स्टॉक्स में या किधर भी, तो जब वो बाइंग करते हैं तो वो स्टॉक्स खुद ही भागते हैं। तो अब हमको ये पता कैसे चलेगा, देखो अब ऑपरेटर जो होते हैं मैं आपको समझाता हूँ। मान लो कि एक सौ दस रुपए पे है, अब इसको मैं कर देता हूँ डेढ़ सौ, ठीक है। अब बार बार पता है आपको यहाँ पे RESISTANCE ले रहा है, यहाँ पे बार बार RESISTANCE ले रहा है, ठीक है। अब जैसे ही भाव एक सौ दस पे आया फिर खरीद लिया, फिर अब क्या होता है कि अब वो लोग ज़्यादा रेट में खरीदेंगे। अब आपको पता है मार्केट हमेशा ऐसे तो जाता नहीं, ऐसे ऐसा करते हुए जाता है। तो अब हमको पूरा अंडरस्टैंड करने का ट्राई करना है, राइट। अब हम कैसे समझेंगे, अब यहाँ पे क्या करेंगे, वो डेढ़ सौ के भाव को तोड़ेंगे, डेढ़ सौ के भाव को तोड़ेंगे। यहाँ पे अब आपको पता है कि वो हजारों करोड़ की बाइंग करते हैं, तो क्या हजार करोड़ यहीं पे खरीद लेंगे क्या, एक हजार करोड़ क्या यहीं पे खरीदेंगे, यहाँ पे खरीदेंगे। ब्रेकआउट पे अगर वो एक हजार करोड़ की खरीदारी कर रहे तो इंपैक्ट पड़ेगी उस स्टॉक की कॉस्ट के ऊपर, उस स्टॉक की प्राइस के ऊपर। वो मान लो कि डेढ़ सौ मतलब एक सौ बावन पे खरीद रहे हैं तो उनकी बहुत ऊपर ही खरीदारी होगी, ठीक है, और ऊपर ही बाइंग होगी, क्योंकि वो खरीदेंगे तो प्रेशर पड़ेगा ना स्टॉक्स में, स्टॉक पंप होंगे। तो अब वो क्या करते हैं ना, एक हजार करोड़ की डायरेक्ट यहाँ पे बाइंग करेंगे ही नहीं, कुछ भी हो जाए, वो हमेशा छोटे छोटे अमाउंट से ट्रेड लेंगे। लाइक मान लो यहाँ पे सौ करोड़ की खरीदारी का, सौ भी मेरे ख्याल से ज्यादा बोल रहा हूँ, वो तो सिर्फ उन्हीं को पता है वो कितने की बाइंग करते हैं। ओके, सो यहाँ से निकलेगा, फिर रिटेस्ट करेगा, रिटेस्ट मतलब नीचे आएगा, ठीक है, नीचे आएगा, फिर नीचे आने के बाद क्या होगा, फिर ये ऊपर निकलेगा। अब यहाँ पे फिर अभी इसका देखो अभी ये इसका RESISTANCE जोन था, ये नीचे इसका सपोर्ट जोन था। तो अब यहाँ पे BREAKOUT हुआ है। BREAKOUT मतलब कि जब किसी RESISTANCE को तोड़ के मार्केट ऊपर निकले तो उसको हम लोग BREAKOUT बोलते हैं। मान लो ये RESISTANCE है, RESISTANCE को तोड़ के मार्केट ऊपर निकले तो उसको हम लोग BREAKOUT बोलते हैं। जब सपोर्ट को तोड़ के मार्केट नीचे निकले, नीचे की साइड निकले तो उसको हम लोग ब्रेकडाउन बोलते हैं। ओके, ब्रेकडाउन और BREAKOUT गाइस आपको ये समझना होगा। आप अगर ये समझोगे नहीं तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। ये आपको समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हमारा BREAKOUT हुआ है, सो हम लोग BREAKOUT को समझते हैं। ऊपर जाएगा, वापस से रिटेस्ट करेगा, सो रिटेस्ट पे फिर से वो 100 करोड़ की बाइंग कर लेंगे, फिर ऊपर निकलेगा, फिर थोड़ा सा नीचे आएगा, फिर ऊपर निकलेगा, फिर थोड़ा सा नीचे आएगा। तो जब ये नीचे आता है ना उसको हम लोग बोलते हैं रिट्रेस करना, रिट्रेसमेंट। ओके, सो फिर से रिट्रेसमेंट पे वो बाइंग कर लेंगे। सो गाइस अभी हम रिट्रेसमेंट वगैरह सब आने वाले वीडियोस में समझेंगे, आप अभी सिर्फ समझो support and resistance क्या होता है। अब एक सिंपली भाषा में समझाऊं कि जहां से मार्केट बार-बार, जिस भाव से मार्केट बार-बार उठ रहा है वो हमारा सपोर्ट हुआ। मान लो 100 के भाव से उठ रहा है तो 100 हमारा सपोर्ट जोन है, और जिस भाव से बार-बार नीचे गिर रहा है वो हमारा RESISTANCE जोन है, सिंपल जोन मतलब RESISTANCE जोन है। RESISTANCE जोन का मतलब होता है सप्लाई जोन, ठीक है। RESISTANCE मतलब सप्लाई, जहां पे बिकवाली होती है। SUPPORT मतलब होता है डिमांड जोन, जहां पे खरीदारी होती है। अब मैं आपको एग्जांपल दे रहा था कि हमारे जो माता पिता होते हैं वो सोना खरीदने जाते हैं तो उनको पता होता है कि इस भाव के पास है हम खरीद लेंगे, जैसे ही भाव बढ़ेगा बेच देंगे। तो यही एक तरीके से देखो बहुत से बंदे support and resistance पे ट्रेड लेते हैं, बहुत से बंदे सप्लाई, ओके, बहुत से बंदे support and resistance पे ट्रेडिंग करते हैं, बहुत से बंदे होते हैं जो ब्रेकआउट्स पे ट्रेडिंग करते हैं। सो हम लोग सब आने वाले वीडियो में सब धीरे धीरे समझते जाएंगे। सो आई होप आपको गाइस समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।